हाई फ्रेंड्स वेलकम बेक टू मारी चैनल और मैं हूँ शिवा अंगारी तो आज का टॉपिक बहुत ही बहुत ही बहुत होने बाला है आपके लिए बहुत ही ज्यादा है तो आज का जो टॉपिक है वह है डाक सरकल के उपर जो काले गेरे हो जाते बहुत गंदे लगते हैं तक तक आप बिल्कुल भी अच्छी लगते हैं आँक गड़े में गुज गई है और बहुत गंदा लगता है देखने में जब आप देखते हैं और लोगों को देखते हैं कितना ब्यूटिफुल लग रही है कितनी अच्छी उसकी आँख है आँखो बितने खुबसूरत जो मेरी वीडियो पर नए आए जिन लोगों ने मेरी वीडियो भी देखिया है वो मेरे चनल को सब्सक्राइब कर अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती हो तो चले शुरू करते हैं चले पैक बनाने के वीचा यूँ यूँ आइख यह लिए मिन बादाम रोगन तेल और लेना है एक नीबू तो सबसे पहले हम करेंगी यह खीरे को गत्डू कस्छ तो यह इस तरीके से कस्छ रहने हैं इसको ताकि इसका एक रस निकलाए इस तरीके से हमकस्छ करेंगे इसक इस तरीके से हमने किया इसको कद्टूकस ये हो गया कद्टूकस अब इसका हम निकालेंगे रस कद्टूकस करेंगे ग्रस कर लिया है हमने अभी इसका रस करेंगे तो इस तरीकी सामने का लेंगे इसका रस में डालेंगे इसको इस पेसे से तरीके से तक इसका अच्छी से रस निकला आएंगा प्रेस करने के बार देखिए ये एक अच्छा सा रस निकलाया देखें ये रस निकलाया उसमें डालेंगे हम आदे से भी कम बादम रोवनते हैं तो ये आदे से थोड़ा सा कम बादम करते हैं के इसके बाद हम डालेंगे इसमें हम आदा चमश नेबू का निकलाया यादी मीक्स कर लिया है तो इसको अपने 더블्या के असपास लिखाना कैसा है पिस से शली किसएं आखो इसको मसाज करनी है तो चली स्टार्ट करते हैं मसाज करना तो चली इसको एपलाई करते हैं तो यह जो मैंने बनाया था एक पेस्ट इसको बताते हुए कि आपको किस तरीके से अपने आखों के आसपास कैसे इसको एपलाई करना और किस तरीके से मसाज करनी है इसको तो पूरे में लगाएंगे आप चाहे तो इस जो पैक बनाया है आप अपने पूरे फेस को भी कवर कर सकते इस तरीके से आपको इसको मसाज करनी बहार की तरफ ऐसे इस तरीके से नहीं लेके आनी इस तरीके से आपको मसाज करनी इस तरीके से बहार की तरफ लेके आनी है इस तर तो आपको blood circulation अच्छा होगा जो आपके काले गेरे को हटाएगा इस तरीके से आपको tap tap करना है फिल लेना है और इसको आप रात को ही करना है तो जाता बहतर result मिलेगा क्योंकि रात को आपकी जो दुच्छा होती अच्छी से relax करती है इस तरीके से आपको करने है इस तरीके से आपको करने मसाज आपको देली करने है आपको एक हफ्ते के बाद इसका बहुत अच्छा result मिलेगा और ध्यान रखिए कि आप जादा से जादा पानी पीजेए डाइट फॉलो कीजिए और 8-9 गंटे की नीद आपको 100% पूली करने हैं किसी भी तरह से आपको जल्दी सोईए और जल्दी उठीए एक रूटीन मनाईए अपना जब आप रूटीन मनाते हैं तो आप अच्छे से हर चीज को फॉलो कर पाएंगे अगर आपका कोई रूटीन देना इस तरीके से आपको मसाज करने हैं और डेब डेब तो अच्छे से करना ही है इस तरीके से आपको फिंगर चलाना है तो इस तरीके से आपके डाइक सरकल 15 डेज में ही काफी राहत मिलेगी आप यह तो नहीं क्या सकते हैं कि 15 डेज कंप्लीट कर लिया मैं मेरे डाइक तो ऐसा नहीं होता है, आपको बरावर रूटीन फॉलो करना है जब तक आपके ये डाग सरकल चले नहीं जाते हैं, ध्यान रखना है आपको, इस तरीके से आपको करने के बाद, नाइट में रखना है, सुबह आपको क्या करना है, सुबह आप जब उठेंगे, तो आपको आप आराम से इसको किसी टॉबल से पोचने के बाद, किसी मॉस्ट्राइज को मॉस्ट्राइजर लगा कि इस तरीके से, फिर आपको इस तरीके से मसाज करनी है, सुबह उठके, ध्यान रखिए और पानी जादा से जादा पीजिए, यह मैं हमेशा कहती हूँ, हर वीडियो म पानी पीजिए, तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आयो, तो लाइक करें, सस्क्राइब करें, और जादे से जादा शियर करें, हर बार वही बोलती हूँ, तो आपको याद रखना चाहिए, थेंक्स वर वाचिंग, बाब बाई